Hello and good morning everyone. आज के इस लेक्चर में हम इलेक्ट्रोडायनामिक एंड वेव प्रोपेगेशन का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे, ट्रांसमिशन लाइंस, और साथ ही हम टाइप ऑफ ट्रांसमिशन लाइंस के बारे में भी पढ़ेंगे और इसका जो इक्विवेलेंट डायग्राम होगा या जो सर्किट डायग्राम होगा उसके बारे में भी आज के लेक्चर में हम स्टडी करेंगे। और साथ ही हम ये भी देखेंगे हमें why we need transmission line, हमें ट्रांसमिशन लाइन की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रांसमिशन लाइंस के ऊपर। तो ट्रांसमिशन लाइंस क्या होती है? ट्रांसमिशन लाइंस एक ऐसा डिवाइस होता है जिसकी हेल्प से हम सिग्नल को एक जगह से, सिग्नल इन द सेंस कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को हम एक जगह से दूसरी जगह तक भेजते हैं, वो भी बहुत कम लॉस में। जैसे हमने मान लिया कि हमारे पास ये एक पॉइंट ए है और ये एक पॉइंट बी है, तो ए पॉइंट ए से पॉइंट बी तक हम सिग्नल भेजेंगे और जो सिग्नल की जो स्ट्रेंथ है वो क्या होगी, वो बहुत कम लॉस होगी जब सिग्नल किसके अंदर से जाएगा, ट्रांसमिशन लाइंस के अंदर से जाएगा तब। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि हमें ट्रांसमिशन लाइंस की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो जब हम सिग्नल को, वायरलेस सिग्नल की बात करें हम यहाँ पे, आ, जब हम सिग्नल को मान लिया ए पॉइंट से बी पॉइंट के ऊपर भेज रहे हैं, वायरलेस सिग्नल है, तो जो सिग्नल की जो स्ट्रेंथ है वो इन्वायरमेंट इफेक्ट के कारण सिग्नल की स्ट्रेंथ बहुत वीक हो जाती है। मान लिया हमने ए पॉइंट से जो सिग्नल सेंड किया है उसकी स्ट्रेंथ है हंड्रेड परसेंट तक और वो सिग्नल जाएगा बी पॉइंट तक, तो बीच में क्या है, इन्वायरमेंट है। उस इन्वायरमेंट इफेक्ट के कारण से इन्वायरमेंट के अंदर क्या होंगे, बहुत सारे डस्ट पार्टिकल होंगे, कहीं पे कुछ होगा, कहीं पे कुछ होगा, तो जो सिग्नल की स्ट्रेंथ है वो वीक हो जाएगी और बी पॉइंट तक जो सिग्नल की स्ट्रेंथ जाएगी मान लिया वो सेवेंटी परसेंट तक ही पहुँच पाई, थर्टी परसेंट इन्वायरमेंट इफेक्ट के कारण लॉस हो गया। ठीक है, एटेन्यूएशन हो गया उस सिग्नल के अंदर। तो इस सिग्नल की स्ट्रेंथ को लॉस होने से बचाने के लिए हम जो यूज करते हैं वो किसका यूज करते हैं, वो ट्रांसमिशन लाइंस का हम यूज करते हैं। ठीक है, तो जो ट्रांसमिशन लाइंस है वो बेसिकली एक टाइप की वायर्स होती है, उस वायर्स के अंदर से हम सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह पे भेजते हैं और यहाँ पे जो सिग्नल की स्ट्रेंथ है उसके अंदर बहुत कम लॉस होता है, ना के बराबर लॉस होता है। मान लिया हमने यहाँ पे सिग्नल हंड्रेड परसेंट स्ट्रेंथ के साथ भेजा बी पॉइंट के ऊपर, तो सिग्नल बी पॉइंट के ऊपर कितने, कितनी स्ट्रेंथ तक पहुंच पाएगा, ये पहुंच पाएगा 95 से लेके 97 परसेंट स्ट्रेंथ का सिग्नल बी पॉइंट तक पहुंच पाएगा। तो इसमें जो सिग्नल की स्ट्रेंथ का जो लॉस होता है वो बहुत कम होता है। ठीक है, या फिर हम ये बोल सकते हैं जो इंटेंसिटी का लॉस है वो इसमें क्या है, नेग्लिजिबल है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पॉइंट से। द कंडक्टर और wave guide from the transmitting, uh, transmitting electrical and electromagnetic wave over a long distance between transmitter and the receiver. Means इसमें हम कंडक्टर का यूज करेंगे। कंडक्टर भी कैसे होंगे, हमारे पास पैरेलल कंडक्टर होंगे, कुछ इस टाइप के पैरेलल कंडक्टर लेके चलेंगे, या फिर हम वेव गाइड भी बोल सकते हैं। वेव गाइड का मतलब क्या होता है, ये एक ऐसा डिवाइस होता है जो वेव को गाइड करता है। ठीक है, और इसके ऊपर हमने बहुत अच्छे से एक लेक्चर अपलोड कर रखा है कि नॉर्मल वेव गाइड क्या होता है और रेक्टेंगुलर वेव गाइड क्या होता है। उसका जो लिंक है वो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाओगे और वहाँ पे इलेक्ट्रोडायनामिक एंड वेव प्रोपेगेशन के नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी, उसमें आपको मिल जाएगा वेव गाइड का टॉपिक, या फिर आप यूट्यूब के जो सर्च बार है उसमें सर्च कर सकते हो wave guide by constant pagl, तो आपको ये वीडियो मिल जाएगी वेव गाइड की, ठीक है। और साथ में वहाँ पे इसके जो मोड होते हैं, किस टाइप से उसके अंदर वेव प्रोपेगेट करती है, वो सब आपको इसके अंदर मिल जाएगा। और वेव गाइड का एक टाइप भी हमने अपलोड कर रखा है, जो रेक्टेंगुलर वेव गाइड होता है वो कंप्लीट अपलोड कर रखा है, उसका मैथमेटिकल पोर्शन, थ्योरेटिकल पोर्शन, उसके जो यूज हैं, तो आप चैनल की हाँ, चैनल की प्ले लिस्ट में जाके वो बड़ी आराम से देख सकते हैं। तो बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट पे, द कंडक्टर. कंडक्टर की हमने बात की तो हमारे पास यहाँ पे पैरेलल कंडक्टर होंगे, कुछ इस टाइप से पैरेलल कंडक्टर होंगे जिसकी जो कंडक्टिविटी है वो बहुत ज़्यादा हाई होगी। मान लिया इसके अंदर सिग्नल प्रोपेगेट कैसे करता है, ये हमने इसके अंदर सिग्नल छोड़ दिया तो इस टाइप से सिग्नल इसके अंदर प्रोपेगेट करता रहेगा। तो द कंडक्टर और wave guide for transmitting electric and electromagnetic wave. अब जो ये कंडक्टर है या जो वेव गाइड है, इसका यूज क्या होता है, इसका यूज ये होता है कि इसके अंदर हम कोई इलेक्ट्रिकल सिग्नल भेज सकते हैं, वो वोल्टेज की फॉर्म में हो सकता है, या फिर हम इसके अंदर कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इसके अंदर सेंड कर सकते हैं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के ऊपर। और यहाँ पे जो सिग्नल की स्ट्रेंथ के अंदर लॉस होगा वो नेग्लिजिबल होगा, ना के बराबर यहाँ पे लॉस होगा, ठीक है। ओवर ए लॉन्ग डिस्टेंस, अब बहुत ज़्यादा दूरी तक हम सिग्नल सेंड कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास ये जो वायर्स होते हैं, आ, जैसे हम घर में आ, जो वाईफाई लगवाते हैं, वायर वाले वाईफाई, तो उसमें भी किसका यूज करते हैं हम, transmission lines का यूज करते हैं। या जो पहले ज़माने में हम आ, जो हमारे पास टीवी होता था और उस टीवी के ऊपर हम एक एंटीना लगाते थे। एंटीना किस टाइप का होता था, एक साइकिल का जो रिम होता है उसको ब्रेक करके और एक टाइप पे जो उसकी एक साइड है उस पर एक वायर वायर लगाते थे और दूसरी टाइप, दूसरा जो एंड है उस पर भी एक वायर लगाते थे, और जो वायर है वो कहाँ तक आती, उस टीवी से जोड़ देते। तो जो वायर होती थी वहाँ पे वो भी क्या होती थी, एक प्रकार की transmission lines होती थी। या फिर जो आजकल हम यूज करते हैं, जैसे जो केबल होती है, जो छतरी घर पे लगी होती है, उस छतरी से एक वायर निकल के टीवी तक जाती है, जो वायर होती है वो भी एक टाइप की transmission lines ही होती है। या फिर आजकल हम बहुत ज़्यादा यूज करते हैं ऑप्टिकल फाइबर का, जो ऑप्टिकल फाइबर है वो भी एक टाइप की transmission lines ही होती है। तो ये जो इसके जितने भी टाइप हैं वो सब हम आज के लेक्चर में ही स्टडी कर लेंगे, ठीक है। तो लॉन्ग डिस्टेंस तक सिग्नल भेजने के लिए हम transmission lines का यूज करते हैं और इससे सिग्नल सेंड भी कर, किया जा सकता है और सिग्नल रिसीव भी किया जा सकता है। तो एक तो डेफिनेशन है ये हमारे पास। दूसरा डेफिनेशन अगर हम बात करें, a device use to transmitting radio और हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल। ये जो transmission lines है वो एक ऐसा डिवाइस है जिसका यूज हम रेडियो सिग्नल को सेंड करने के लिए करते हैं या फिर हाई फ्रीक्वेंसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को एक जगह से दूसरी जगह तक भेजने के लिए हम इसका यूज करते हैं। और इसमें जो सिग्नल की स्ट्रेंथ का जो लॉस होता है वो क्या होता है, मिनिमम लॉस, बहुत कम लॉस होता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ transmission lines की। इसका जो कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन है वो ये वाला जो इंट्रोडक्शन है ये हम बाद में पढ़ेंगे, पहले हम टाइप ऑफ transmission lines के बारे में स्टडी करेंगे और ये सब हम देखेंगे अगले सेक्शन के अंदर।
तो इस सेक्शन में हम टाइप ऑफ transmission lines के बारे में पढ़ेंगे। बेसिकली हम यहाँ पे चार टाइप की transmission lines के बारे में स्टडी करेंगे। Two parallel wire lines first, second wave guide क्या है, और थर्ड जो कोएक्सियल केबल है इसके बारे में पढ़ेंगे, फोर्थ है ऑप्टिकल फाइबर। तो वन बाय वन हम सबको कवर करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं two parallel wire transmission line की। तो इसमें क्या होता है, हमारे पास two parallel wire transmission line है, इसमें हम दो कंडक्टर लेके चलते हैं। हमारे पास इस टाइप से कुछ दो कंडक्टर होंगे, इनकी जो कंडक्टिविटी है वो बहुत ज़्यादा हाई होती है और इनका जो कैपेसिटेंस इफेक्ट है वो बहुत कम होता है। और इन पैरेलल कंडक्टर के बीच में हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या कोई भी जो सिग्नल है, हाई फ्रीक्वेंसी का जो सिग्नल है उसको प्रोपेगेट करवाते हैं। और साथ ही ये जो पैरेलल कंडक्टर है इनको प्रोटेक्ट करने के लिए हम इसके ऊपर एक इंसुलेटर का लेयर भी लगा देते हैं। इस टाइप से एक लेयर लगा होता है जो इन पैरेलल कंडक्टर को प्रोटेक्ट करता है, या फिर हम डाई इलेक्ट्रिक की लेयर इसके ऊपर लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये सब हम इसके अंदर लिख सकते हैं कि हमें पैरेलल कंडक्टर इसमें लेके चलते हैं, उनकी जो कंडक्टिविटी होती है वो बहुत ज़्यादा हाई होती है, इसका जो कैपेसिटेंस इफेक्ट होता है वो बहुत कम होता है। और इनको प्रोटेक्ट करने के लिए हम इंसुलेटर की लेयर लगाते हैं या फिर डाई इलेक्ट्रिक की एक लेयर लगाते हैं। और ये हमारे पास जो टू पैरेलल वायर लाइन्स है, ये हमारे पास सिंपल से सिंपल transmission lines है। पहले के ज़माने में इसका बहुत ज़्यादा यूज होता था, आज के ज़माने में इसका इतना ज़्यादा यूज नहीं होता है। पहले के ज़माने में मैं बता देता हूँ कहाँ पर यूज करते थे। जैसे हम आ, हमारे टाइम की बात करूँ मैं, तो हम जब शक्तिमान और महाभारत वगैरह वगैरह देखते थे तो हमारे पास जो टीवी होता था तो उसका एक एंटीना होता था। एंटीना किसका लेते हम, आ, साइकिल रिंग, आ, साइकिल रिम का एंटीना लेके चलते और उससे एक वायर अटैच करते थे। I hope आपने देखा होगा। तो वो वायर जो होती थी, जो उस एंटीना से लेके टीवी तक आती, वो वायर क्या होती, two parallel wire transmission lines होती थी। तो इसके बारे में और हम क्या देख सकते हैं, यहाँ पे एक पेयर ऑफ कंडक्टर होता है, पैरेलल कंडक्टर हम लेके चलते हैं इस टाइप से, जिनका लेस कैपेसिटेंस इफेक्ट होता है। और इसका यूज कितने हर्ट्स के लिए हम करते हैं, use up to hundred mega hertz, ठीक है। और इसके अंदर जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ट्रांसफर करते हैं वो कौन से मोड के अंदर ट्रांसफर करते हैं, इसके ऊपर थोड़ा सा हम बात करेंगे कि जब हम पैरेलल लाइंस, सॉरी जो transmission lines है, इसके अंदर हम जब किसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या किसी भी सिग्नल को प्रोपेगेट करवाते हैं तो कुछ मोड के अंदर जो सिग्नल है वो प्रोपेगेट होता है। मोड कौन कौन से होते हैं हमारे पास, जैसे टी ई मोड होता है, ट्रांसवर्स इलेक्ट्रिक मोड। अगर आपने वेव गाइड का टॉपिक अगर देखा है तो आपको ये मोड बहुत अच्छे से समझ में आएंगे। ट्रांसवर्स इलेक्ट्रिक मोड क्या होता है, ट्रांसवर्स जो सेकंड मोड होता है वो क्या होता है, T M mode, transverse magnetic mode. और जो थर्ड होता है वो होता है T E M mode, transverse electromagnetic mode. तो बेसिकली जो सिग्नल प्रोपेगेट होता है वो इन तीन मोड के अंदर प्रोपेगेट होता है। वो डिपेंड करता है किस टाइप की हम ट्रांसमिशन लाइंस लेके चलते हैं, ठीक है। तो बहुत सारी transmission lines के अंदर टी ई एम मोड के अंदर सिग्नल प्रोपेगेट होता है। कुछ transmission lines ऐसी होती है जिसमें T E transverse electric mode और ट्रांसवर्स मैग्नेटिक मोड में सिग्नल प्रोपेगेट होता है। अब ये किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करेगा कि सिग्नल कौन से इसमें जाएगा, टी ई एम में जाएगा या फिर टी ई ई या टी ई एम में जाएगा। तो ये सिग्नल की स्ट्रेंथ के ऊपर या फिर उसकी जो वेवलेंथ है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि कौन से मोड के अंदर सिग्नल प्रोपेगेट करेगा।
ठीक है, अगर मैं हम two parallel wire lines transmission lines की अगर बात करें तो इसमें जो सिग्नल ट्रांसमिट होता है वो ट्रांसवर्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मोड के अंदर यहाँ पे सिग्नल ट्रांसमिट होता है। ठीक है, तो ये था हमारे पास first two parallel wire transmission lines. उसके बाद हम बात करते हैं वेव गाइड की। वेव गाइड के ऊपर हम इतना ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि इसके ऊपर हमने ऑलरेडी एक लेक्चर अपलोड कर रखा है, आप वो वीडियो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो वेव गाइड क्या होता है इसके ऊपर थोड़ा सा तो हम बात कर लेते हैं। तो वेव गाइड एक ऐसा डिवाइस होता है जिसमें हम सिग्नल एक जगह से दूसरी जगह तक भेजते हैं। जैसे नाम से ही पता लग रहा है वेव गाइड, जो वेव को गाइड करता है उसको हम बोलते हैं वेव गाइड। जैसे हम जो नॉर्मल एक सिग्नल भेजते हैं, वायरलेस सिग्नल की अगर मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे ए पॉइंट से बी पॉइंट के ऊपर हमने सिग्नल भेजा तो ए पॉइंट के ऊपर मान लिया सिग्नल की स्ट्रेंथ हंड्रेड परसेंट थी, तो बी पॉइंट तक अगर वो सिग्नल जाएगा तो उसकी स्ट्रेंथ कितनी रह जाएगी, सेवेंटी परसेंट। इसके ऊपर ऑलरेडी बात कर चुके हैं। अब इस सिग्नल की स्ट्रेंथ को कम करने के लिए हम ये जो वेव भेज रहे हैं, ये जो सिग्नल भेजा है, इस सिग्नल को हम क्या कवर कर देंगे। ठीक है, अब ये जो सिग्नल जाएगा वो किसके अंदर से जाएगा, एक पाइप के अंदर से हमने पास कर दिया और इस पाइप की जो कंडक्टिविटी हम वो बहुत ज़्यादा हाई लेके चलेंगे। यही बेसिक वेव गाइड होता है हमारे पास। तो जो वेव गाइड होता है इसमें बहुत कम सिग्नल की स्ट्रेंथ के अंदर लॉस होता है, low power loss is negligible. और उसके बाद ये कट ऑफ फ्रीक्वेंसी, मतलब इसके अंदर से पास करने के लिए हमें मिनिमम फ्रीक्वेंसी की ज़रूरत होती है। ठीक है, और ये ट्रांसवर्स इलेक्ट्रिक मोड और ट्रांसवर्स मैग्नेटिक मोड के अंदर ही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को भेजता है। जो टी ई एम मोड है, ट्रांसवर्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मोड, इसके अंदर इस मोड में वो काम नहीं करेगा। ठीक है, इसके ऊपर हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं वेव गाइड के लेक्चर में। उसके बाद जो थर्ड टाइप है, थर्ड टाइप के ऊपर हम डीपली बात करेंगे कि कोएक्सियल केबल क्या होती है। सबसे पहले मैं बता दूं जो कोएक्सियल केबल है इसका यूज हम आजकल बहुत ज़्यादा करते हैं। जैसे आजकल हमारे घरों में जो डिश लगी होती है, आ, उस डिश से एक वायर टीवी तक जाती है, तो जो वायर होती है वो क्या होती है, कोएक्सियल केबल होती है। या फिर जो केबल ऑपरेटर होते हैं, केबल ऑपरेटर भी कोएक्सियल केबल का यूज बहुत ज़्यादा करते हैं। तो कोएक्सियल केबल में होता क्या है इसके ऊपर बात कर लेते हैं। इसमें हमारे पास एक सेंट्रल कंडक्टर वायर होती है और इस सेंट्रल कंडक्टर वायर के ऊपर हम एक इंसुलेटिंग लेयर लगाते हैं। यहाँ पे हम एक इंसुलेटिंग लेयर लगा देते हैं इस टाइप से, और इस इंसुलेटिंग लेयर के ऊपर हमारे पास एक स्पिरिचुअल फॉर्म में दूसरा कंडक्टर होता है। आ, इसके ऊपर एक दूसरा कंडक्टर होता है इस टाइप से जो इसको प्रोटेक्ट करता है। मैं दिखा भी देता हूँ आपको। आ, जैसे कि हमारे पास ये जो वायर आप देख रहे हैं ये कोएक्सियल वायर है। इसमें क्या है हमारे पास, आ, ये वाला जो आप देख रहे हैं ये जो वायर है यहाँ पे, ये हमारे पास सेंट्रल वायर है या जो सेंट्रल कंडक्टर है। और इस सेंट्रल कंडक्टर के ऊपर अगर हम देखना चाहें यहाँ पे ये वाला जो आपको वाइट वाइट दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये हमारे पास इसके ऊपर इंसुलेटर की एक लेयर लगा रखी है और इस इंसुलेटर के ऊपर भी हमने एक कंडक्टर और लगा रखा है स्पिरिचुअल फॉर्म में। ठीक है, यहाँ पे ये जो जाली सी आप यहाँ पे दिखाई दे रही है ये क्या है, जो स्पिरिचुअल फॉर्म में हमने कंडक्टर लगा रखा है और उसके ऊपर भी हमने यहाँ पे क्या लगा रखा है, आ, इन सबको प्रोटेक्ट करने के लिए या इसको थोड़ी सी मजबूती ज़्यादा देने के लिए हमने एक कंडक्टर, सॉरी, एक प्लास्टिक का कोटिंग कर रखा है, ठीक है। तो इसमें अगर कोएक्सियल केबल आता है तो इसमें हम क्या लिखेंगे, हमारे पास एक सेंट्रल वायर होगी, सेंट्रल वायर के ऊपर हमने इंसुलेटर की कोटिंग कर रखी होगी, ये इसके ऊपर इंसुलेटर की कोटिंग कर दी हमने, और इसके इंसुलेटर की कोटिंग के ऊपर हमारे पास एक इस टाइप से और कंडक्टर होगा, और ये कंडक्टर कैसे होगा, स्पाइरल फॉर्म में होगा, ठीक है। और इसके ऊपर भी हम क्या लेके चलेंगे, एक प्लास्टिक का, हमारे पास इसको प्रोटेक्ट करने के लिए प्लास्टिक की एक प्रोटेक्टर लेयर हम इसके ऊपर लगा देंगे, ठीक है। अब इसका यूज की अगर हम बात करें तो इसका यूज हम कहाँ कहाँ पे करते हैं, इसका यूज हम टीवी केबल्स के अंदर इसका यूज करते हैं। इसके अंदर जो सिग्नल की जो स्ट्रेंथ होती है उसकी कितना सिग्नल सेंड कर सकती है, ये वन गीगा हर्ट्ज तक ये सिग्नल सेंड कर सकती है। और इसके अंदर हम जो डाइइलेक्ट्रिक का यूज करते हैं वो एयर भी हो सकती है, गैस भी हो सकती है, सॉलिड का भी हम इसके अंदर यूज कर सकते हैं। उसके बाद फोर्थ पॉइंट की अगर हम बात करें, loss in dielectric increase the frequency. अगर हम फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करते हैं तो डाइइलेक्ट्रिक का जो लॉस है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। उसके बाद हम फोर्थ टाइप की transmission lines के बारे में पढ़ते हैं, ऑप्टिकल फाइबर। और ऑप्टिकल फाइबर का जो यूज है वो हम आजकल बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। जो अगर आप एमएससी कर रहे होंगे तो आपने ऑप्टिकल फाइबर का के ऊपर एक्सपेरिमेंट भी किए होंगे कुछ, और सिग्नल को भेजने के लिए आजकल इसका बहुत ज़्यादा यूज भी किया जाता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं ऑप्टिकल फाइबर के बारे में। तो ऑप्टिकल फाइबर का यूज हम ऑप्टिकल सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह तक भेजने के लिए हम इसका यूज करते हैं, और इसमें भी जो सिग्नल की जो स्ट्रेंथ होती है उसके अंदर बहुत कम वीकनेस आती है। तो optical fibre are use for transmitting of optical signal over a long distance of several kilometre की जो डिस्टेंस इसके अंदर हो सकती है। उसके बाद हम बात करें इसकी कंस्ट्रक्शन की, तो इसके बेसिकली तीन पार्ट होते हैं। एक इसमें होती है सेंट्रल कोर। सेंट्रल कोर का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स हमने यहाँ पे म्यू ले लिया, इसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होता है। सेंट्रल कोर के ऊपर एक ग्लैडिंग नाम की लेयर होती है जिसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स कितना होता है, म्यू टू बेसिकली। और इन दोनों को प्रोटेक्ट करने के लिए ऊपर एक कोटिंग होती है। बेसिकली हम ऐसा ले सकते हैं, इसमें हमारे पास दो कंडक्टर होते हैं। जो पहला कंडक्टर होता है उसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, सेकंड कंडक्टर इसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स म्यू टू है। और जो म्यू वन का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स है म्यू वन ग्रेटर देन है किससे, म्यू टू से। और इसके अंदर जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोपेगेट करती है वो किसके, किस प्रिंसिपल के ऊपर प्रोपेगेट करती है, T I R, total internal reflection के ऊपर ये ऑप्टिकल फाइबर काम करती है। इस टाइप से सिग्नल इसके अंदर प्रोपेगेट करता है। उसके बाद हम बात करते हैं इसकी कंस्ट्रक्शन की कि जो कोर वाला है ये किससे मिलकर बना होता है, ग्लैडिंग किससे होती है और कोटिंग हम किस किससे करते हैं। तो जो कोर है, कोर के बारे में पढ़ लेते हैं। जो the cylindrical, the central cylindrical core is made up of a very high quality glass. ये ग्लास से मिलकर बनी होती है, सिलिका से, प्लास्टिक से मिलकर बनी होती है, जिसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स कितना होता है, म्यू वन, और इसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होता है। किस फॉर्म में होती है, सिलेंड्रिकल फॉर्म में होती है। किससे मिला, हाँ, किससे बना सकते हैं, हाई क्वालिटी का ग्लास हो सकता है हमारे पास, सिलिका हो सकता है, प्लास्टिक हो सकता है।
और द सेंट्रल कोर डायमीटर, जो सेंट्रल कोर का जो डायमीटर है वो कितना हो सकता है, 10 माइक्रोन से लेके 100 माइक्रोन तक का इसका डायमीटर हो सकता है। अब उसके ऊपर एक लेयर और होती है जिसको हम क्लैडिंग बोलते हैं, और क्लैडिंग का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो एज कंपेयर टू कोर कम होता है। The core is surrounded by glass and plastic jacket, मतलब ये हमारे पास कोर थी, इस कोर के ऊपर हम एक जैकेट लगा देंगे जिसको हम क्या बोलेंगे, क्लैडिंग बोलेंगे। और क्लैडिंग का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो क्या होगा, म्यू टू होगा, और ये किसके कंपेयर में, कोर के कंपेयर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उससे कम होगा। उसके बाद सेफ्टी के लिए हम क्या लगाते हैं, कोटिंग लगाते हैं, या फिर उसकी जो स्ट्रेंथ है वो क्या हो जाएगी, कोटिंग के कारण इंक्रीज हो जाएगी। तो कोटिंग में हम लिख सकते हैं safety and strength of the optical fibre. उसके बाद बात करें इसके वर्किंग प्रिंसिपल की, तो इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है वो T I R total internal reflection के ऊपर ये बेस होती है। और इसमें हमारे पास दो कंडक्टर मान लिया, एक कंडक्टर हमारे पास ये है, दूसरा कंडक्टर हमारे पास ये है। इसको जो नीचे वाला कंडक्टर है इसको हमने कोर बोल दिया, ऊपर वाले को क्लैडिंग बोल दिया। नीचे वाले का जो रिफ्लेक्टिव इंडेक्स है वो म्यू वन है, ऊपर वाले का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स म्यू टू है। इसमें सिग्नल कैसे जाएगा, इस टाइप से इसके अंदर सिग्नल प्रोपेगेट करेगा। अब हम बात करते हैं इसकी जो एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन क्या क्या होंगी। इसका जो यूज है वो ऑप्टिकल सिग्नल को हम एक जगह से दूसरी जगह तक भेजने के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं, और जो सी-, आ, उसकी जो इंटेंसिटी है, सिग्नल की इंटेंसिटी, उसके अंदर बहुत कम लॉस आएगा। Optical fibre are use to transmitting light without loss in intensity. Light को ट्रांसफर करने के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं। अगर आपने एमएससी के अंदर लेजर के एक्सपेरिमेंट किए होंगे with the help of optical fibre, तो आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से पता होगी। मेरा तो किया हुआ, मेरे को पता है इसके बारे में। उसके बाद जो नेक्स्ट है, ऑप्टिकल फाइबर का यूज हम टेलीकम्युनिकेशन के अंदर भी करते हैं। इसमें, आ, इसकी हेल्प से हम जो ऑडियो सिग्नल है उसको सेंड कर सकते हैं, वीडियो सिग्नल को सेंड कर सकते हैं और इमेज को भी सेंड कर सकते हैं। एक साथ तकरीबन 3000 इमेज को ले जाने की कैपेसिटी रखती है एक नॉर्मल ऑप्टिकल फाइबर। तो ये थे हमारे पास टाइप ऑफ ऑप्टिकल फाइबर। उसके बाद हम इसके इक्विवेलेंट सर्किट की अगर हम बात करें तो इक्विवेलेंट सर्किट हमारे पास, हमने यहाँ पे 1 मीटर लॉन्ग transmission lines का एक, आ, आ, इक्विवेलेंट सर्किट लिया है। कुछ इस टाइप से इसका इक्विवेलेंट सर्किट होगा, जिसमें हमने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ पे एल लिया है इंडक्टेंस या फिर कॉइल भी बोल सकते हैं, और इस टाइप से इसका इक्विवेलेंट सर्किट होगा। और एक इस टाइप से भी हम, आ, यहाँ पे हमने लॉसलेस लाइन का एक इक्विवेलेंट सर्किट लिया है। इक्विवेलेंट सर्किट के बारे में हम बाद में जा-, आ, बाद में पढ़ेंगे। इससे पहले हम कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं उसके बारे में पढ़ लेते हैं, और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हम देखेंगे अगले सेक्शन के अंदर। तो फ़र्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ते हैं। In the study of wave propagation between parallel plates it was found that there were many possible modes और type of wave which could be propagate. Means जब हम, आ, दो पैरेलल कंडक्टर के बीच में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को ट्रांसमिट करवा रहे थे तो हमने वहाँ पे ऑब्जर्व किया जो अलग-अलग वेव है वो अलग-अलग मोड के अंदर प्रोपेगेट कर रही है। कुछ वेव किस में प्रोपेगेट कर रही थी, टी ई मोड के अंदर, कुछ wave T M transverse magnetic mode के अंदर, कुछ वेव ट्रांसवर्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के अंदर प्रोपेगेट कर रही थी।
और इनमें से बहुत सारी ऐसी थी जो ज़्यादातर किसमें प्रोपेगेट कर रही थी, टी एम में और टी ई मोड के अंदर प्रोपेगेट कर रही थी। ये मोड बहुत कम देखने को मिला था उस टाइम तक, except for special case T E M mode. जो टी एम मोड है वो बहुत कम में मिला था। All of these mode required a certain minimum wavelength between the conductors for propagation to the possible. मतलब आ, जितने भी हमने जो तीन मोड देखे हैं इनको प्रोपेगेट करवाने के लिए कुछ मिनिमम वेवलेंथ की ज़रूरत है, ठीक है। आ, भाई कौन सा मोड प्रोपेगेट करेगा किस transmission line के अंदर, वो डिपेंड करेगा उस सिग्नल की स्ट्रेंथ के ऊपर, किस सिग्नल की स्ट्रेंथ, आ, किस स्ट्रेंथ पे हम सिग्नल को वहाँ पे ट्रांसमिट कर रहे हैं। उसके बाद next point, only for T E M mode. जो टी ई एम मोड है इसका बहुत कम फ्रीक्वेंसी के ऊपर ये मोड प्रोपेगेट होता है। Only for the T E M way, T E M wave could be the conductor separation between small as compare to wavelength. मतलब जो दो कंडक्टर हम लेके चलते हैं इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो बहुत कम होती है एज कंपेयर टू जो हमने बाहर से सिग्नल भेजा उसके वेवलेंथ के, ठीक है। और इसका जो प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल अगर इस टाइप की हम प्रैक्टिकल transmission line देखें तो वो क्या होगी हमारे पास, कोएक्सियल केबल या फिर पैरेलल वायर लाइंस या फिर पैरेलल transmission लाइंस भी हम बोल सकते हैं। और यही रीज़न होता है कि इसमें जो कंडक्टर सेपरेशन होता है वो बहुत कम होता है, इसलिए इसमें जो पावर, आ, जो हम सिग्नल, आ, सिग्नल की जो वेवलेंथ होती है वो बहुत ज़्यादा कम होती है। It is for the reason that only T E M mode need for low frequency, ठीक है। आ, अगर फ्रीक्वेंसी बहुत कम होगी तो वेवलेंथ क्या होगी, ज़्यादा होगी, तो हम लो फ्रीक्वेंसी इसके अंदर ट्रांसमिट करते हैं और जो वेवलेंथ होगी वो बहुत ज़्यादा होगी। जैसे कि हम इसमें पावर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कोई ऑडियो सिग्नल ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर कोई रेडियो फ्रीक्वेंसी इसके अंदर ट्रांसफ़र की जा सकती है। और जो सिग्नल ट्रांसमिट, ट्रांसफ़र करते हैं उसकी फ्रीक्वेंसी कितना होगी, 200 मेगा हर्ट्ज से लेकर 300 मेगा हर्ट्ज तक उस सिग्नल की स्ट्रेंथ यहाँ पे हो सकती है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में यहाँ पे फिर से डेफिनेशन बता रखा है transmission लाइंस का क्या होता है, इसके ऊपर हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, जो टी ई और टी एम मोड है ये ओनली वेव गाइड के अंदर एग्जिस्ट करता है, वेव गाइड में T E M mode exist नहीं करता, ठीक है, ट्रांसवर्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मोड एग्जिस्ट नहीं करेगा। उसके बाद जो transmission लाइंस है इनको किस टाइप से बनाया जाता है उसके बारे में बता रखा है। Transmission line always consist of at least two separate conductor between, between which a voltage can exist. तो जो transmission लाइंस है इसको बनाने, बनाने के लिए हमें दो सेपरेट कंडक्टर की ज़रूरत होती है और उसके अंदर हम जो वोल्टेज सिग्नल है या फिर जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है उसको भेजते हैं। जितने भी हमारे पास transmission लाइंस होती हैं उनमें सब में दो कंडक्टर की ज़रूरत होती है, एक्सेप्ट जो वेव गाइड होता है, वेव गाइड के अंदर हमें एक ही कंडक्टर की ज़रूरत होती है। और वेव गाइड का जो एग्जांपल है जिसमें हम एक ही कंडक्टर का यूज करते हैं, आ, उसमें हमारे पास क्या होता है, रेक्टेंगुलर वेव गाइड होता है या फिर सर्कुलर वेव गाइड होता है या फिर सर-, आ, जो सिलेंड्रिकल वेव गाइड है, इन सब में एक ही कंडक्टर की ज़रूरत होती है। तो ये था हमारे पास transmission लाइन्स के ऊपर, इसका जो इक्विवेलेंट सर्किट है उसको हम समझेंगे अगले सेक्शन के अंदर।